दोस्तों, ये है TVS की तरफ से आने वाली cruiser bike TVS Ronin 225। आज इस वीडियो में इस गाड़ी का फुल डिटेल रिव्यू करेंगे, इसकी प्राइस, Mileage, इंजन स्पेसिफिकेशन और इसमें जो भी Features देखने को मिलते हैं उन तमाम Features के बारे में आपको फुल जानकारी देंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इस गाड़ी की प्राइस बता देता हूँ। तो भाई ये गाड़ी मतलब ये ronin का टॉप मॉडल है, आप देख सकते हैं स्पेशल एडिशन वाला मॉडल है ये, निम्बस ग्रे कलर में। एक लाख उनचास हज़ार रुपये इसकी एक शोरूम प्राइस है। और भाई बात करें ऑन रोड की तो तकरीबन दो लाख पाँच हज़ार रुपये ऑन रोड कॉस्ट करती है ये गाड़ी अयोध्या में। कुछ ऐसा दिखता है इस गाड़ी का लेफ्ट साइड से लुक। ये गाड़ी कहीं ना कहीं रॉयल इनफील्ड की याद दिलाती है। बात करें फ्रंट लुक की तो फ्रंट से कुछ ऐसी दिखती है। आपको इस गाड़ी का फ्रंट लुक कैसे लगता है हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। इसमें टी शेप में डीआरएल दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है ऑन होने के बाद। और भाई बात करें इंडिकेटर की तो इसमें ऑल एलईडी इंडिकेटर दिया गया है। इस गाड़ी में कहीं भी हाइलोजन बल्ब का इस्तेमाल नहीं किया गया है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसमें हैजार्ड लैम्प का ऑप्शन मिल जाता है जो कि ऑन होने के बाद कुछ इस तरीके का दिखता है। काफ़ी अच्छा लग रहा है ऑन होने के बाद हैजार्ड लैम्प। बात करें हेडलाइट की तो भाई इसमें ऑल एलईडी हेडलाइट दी गई है हाई लो बीम के साथ। आप चेक कर सकते हैं इस गाड़ी के लाइट का थ्रो काफ़ी बेहतरीन मिल जाता है, मतलब रात में आप इसको कहीं भी ले जा सकते हैं आसानी से, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। और यहाँ पे भाई नंबर प्लेट प्लेस करने के लिए जगह मिल जाती है। बात करें फ्रंट सस्पेंशन की तो भाई फ्रंट में अप साइड डाउन सस्पेंशन दिया गया है जिसे हम यूएसडी फॉर्क बोलते हैं। ब्राइट गोल्ड कलर में ये दिया गया है इसका सस्पेंशन। मडगार्ड इस गाड़ी का काफ़ी स्लीक और मतलब पतला सा दिया गया इसका मडगार्ड, आप देख सकते हैं, लेकिन फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है मडगार्ड की। बात करें एलॉय व्हील के तो भाई एलॉय व्हील इस गाड़ी का काफ़ी बेहतरीन दिया गया है। इसके एलॉय व्हील पे स्टिकरिंग भी की गई है, ronin लिखा हुआ मिल जाता है। और भाई मडगार्ड आप चेक कर सकते हैं, काफ़ी छोटा सा और स्लीक मडगार्ड इस गाड़ी में दिया गया है जो कि काफ़ी बेहतरीन दिख रहा है। बात करें फ्रंट टायर सेक्शन की तो भाई फ्रंट में एक सौ दस सत्तर आर सत्रह सेक्शन का काफ़ी वाइड टायर दिया गया है इस गाड़ी में। कुछ ऐसा दिखता है इस गाड़ी का फ्रंट टायर। इसमें ऑल टेरेन टायर मिल जाता है फ्रंट एंड रियर में। बात करें फ्रंट डिस्क की तो भाई फ्रंट में तीन सौ एम एम की डिस्क प्लेट मिल जाती है, कुछ इस तरीके के इस गाड़ी की डिस्क प्लेट। फ्रंट और रियर में डुअल चैनल, मतलब इस गाड़ी में डुअल चैनल एबीएस दिया गया है, तो आगे और पीछे एबीएस की रिंग मिल जाती है देखने को। और भाई इसके सस्पेंशन पे टेक्सचर भी दिया गया है जो कि काफ़ी मतलब अच्छा लग रहा है देखने में। तो आपको इसका फ्रंट लुक कैसे लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। कुछ ऐसी दिखती है गाड़ी राइट साइड से, आप देख सकते हैं। स्टिकरिंग इस गाड़ी पे काफ़ी बेहतरीन की गई है। तीन कलर में इसमें स्टिकर मिल जाता है जो कि काफ़ी बेहतरीन दिखता है। आप देख सकते हैं वाइट, रेड और ग्रे कलर में स्टिकरिंग की गई है। यहाँ पे स्पेशल एडिशन का बैज मिल जाता है क्योंकि ये स्पेशल एडिशन वाला ही मॉडल है। इस गाड़ी में 14 लीटर का बड़ा सा फ्यूल टैंक दिया गया है। बात करें Mileage की तो लगभग ये गाड़ी 35 से 40 तक का Mileage आपको निकाल के दे देगी। और भाई वो आपके राइड पे भी डिपेंड करता है, जिस हिसाब से आप इस गाड़ी को चलाएंगे उसी हिसाब से आपको ये Mileage देगी। ई ट्वेंटी की बैजिंग मिल जाती है इसके फ्यूल टैंक पे।
कुछ ऐसा दिखता है इस गाड़ी का फ्यूल टैंक, काफ़ी अच्छा दिख रहा है इसका फ्यूल टैंक। TVS का लोगो मिल जाता है इसके फ्यूल टैंक पे। कुछ ऐसा दिखता है इस गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, MID जिसे हम बोलते हैं। इस गाड़ी में पासिंग बटन अलग से दी गई है, आजकल की गाड़ियों की तरह एक में नहीं दी गई है। यहाँ पे हाई लो बीम स्विच मिल जाती है, इंडिकेटर स्विच लेफ़्ट राइट के लिए मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडिकेटर ब्लिंक हो रहा है। और भाई इस गाड़ी में सिंगल ही हॉर्न दिया गया है, लेकिन हॉर्न की क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी गई है। हॉर्न आप देख सकते हैं। वैसे इसमें डुअल हॉर्न दे देना चाहिए था कंपनी को, लेकिन कुछ ऐसा दिखता है इस गाड़ी का मीटर कंसोल। काफ़ी मतलब अलग सा लग रहा है इस गाड़ी का मीटर कंसोल, लेकिन है बहुत ही ज़्यादा फीचर पैक। ये है इस गाड़ी के इंजन किल स्विच, यहाँ से आप इसका मोड चेंज कर सकते हैं। इस गाड़ी में दो मोड दिया गया है, अर्बन और रैन। बाकी TVS जैसे अपाची या राइडर में तीन मोड दिया गया है, लेकिन इस गाड़ी में दो ही मोड मिलता है हमें देखने को। यहाँ पे इसका हैजार्ड लैंप की स्विच मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर लगा मुझे। और इसके नीचे इसमें सेल्फ बटन मिल जाता है, सेल्फ स्टार्टर बटन। और भाई इस गाड़ी में एडजस्टेबल लीवर दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर लगा। तीन मतलब तीन पॉइंट इसमें दिया गया है, आप इसमें अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है मेरे हिसाब से। आप देख सकते हैं आगे पीछे ये मतलब नंबर के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं इसको, दोनों तरफ दिया गया है ब्रेक और क्लच के लिए। तो कैसा लगा इसका ये वाला फीचर हमें ज़रूर बताएं। बात करें की की, तो भाई की कुछ इस तरीके की मिल जाती है इस गाड़ी में, टी शेप में इसकी की दी गई है। कुछ ऐसा ऑन होता है इस गाड़ी का मीटर कंसोल। इसमें बहुत ही सारे Features मिल जाते हैं, जैसे कि गियर इंडिकेटर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ में आता है, कॉल एंड मैसेजेस अलर्ट भी इस गाड़ी में दिया गया है, एवरेज स्पीड, अर्बन और रेन मोड दिया ही गया है, टाइम शो करता है। और इसमें देख सकते हैं आप odometer, trip A, trip B, और भाई ABS की लाइट मिल जाती है और स्पीडोमीटर दिया ही गया है। आप यहाँ से इसमें मोड सेलेक्ट बटन दिया गया है, इससे आप इसकी मतलब मोड्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। और भाई ट्रिप ए और ट्रिप बी के बीच में स्विच भी कर सकते हैं। इसमें top speed भी शो होता है यही बटन से। और भाई इसमें सेट मतलब टाइम सेट करने का अलग से डेडिकेटेड बटन दिया गया है। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ में आता है इसका मीटर कंसोल, जो कि काफ़ी मतलब आफ्टर मार्केट सा लगता है इसका मीटर, लेकिन है बहुत ही ज़्यादा फीचर पैक। यहाँ पे ronin की ब्रांडिंग मिल जाती है। कुछ ऐसा दिखता है इस गाड़ी का इंजन। इसमें इंजन काफ़ी पावरफुल देखने को मिलता है, मतलब आप इसको बुलेट से भी ज़्यादा पावरफुल मान सकते हैं क्लासिक 350 के कंपैरिजन में।
बात करें इंजन स्पेसिफिकेशन की, इसमें 225.9 सीसी का single cylinder four stroke four valve HOSC engine दिया गया है, जो कि ऑयल कूल्ड टेक्नोलॉजी के साथ में आता है। और भाई इसमें फाइव गियर ही दिया गया है, इस गाड़ी में सिक्स गियर का ऑप्शन दिया जाता तो काफ़ी अच्छा होता। एफआई सिस्टम के साथ में आता है। बात करें पावर की तो twenty twenty point four P S की पावर प्रोड्यूस करता है सतहत्तर सौ पचास आर पी एम पे और nineteen point nine N M का टॉर्क प्रोड्यूस करता है सैंतीस सौ पचास आर पी एम पे। इंजन आपको कैसा लगता है मैं कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और भाई इसमें ऑटो ऑटो अनफोल्ड फीचर के साथ इसका फुटरेस्ट दिया गया, आप देख सकते हैं। ब्रेक लीवर कुछ इस तरीके का है। और भाई इसमें इसका जो ये एग्जॉस्ट टेल पाइप है काफ़ी बड़े साइज़ का, मतलब बल्कि सा दिखता है। और रियर में भी फुटरेस्ट मिल जाता है को पैसेंजर के लिए। कुछ ऐसी दिखती है इस गाड़ी की चेसी। और भाई इसमें रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन दिया गया है, जो कि सेवन वे एडजस्टेबल है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। रियर में 240 एम एम की डिस्क प्लेट मिल जाती है एबीएस रिंग के साथ में। और भाई रियर टायर सेक्शन की बात करूँ तो रियर में दो सौ एक सौ तीस सत्तर आर सत्रह सेक्शन का टायर दिया गया है। ट्यूबलेस टायर फ्रंट और रियर में मिल जाता है। ऑल टेरेन टायर है ये भी। सस्पेंशन आप चेक कर सकते हैं। सेवन सेवन वे एडजस्टेबल इसका सस्पेंशन दिया गया है रियर में। मोनोशॉक सस्पेंशन है ये। कुछ ऐसी दिखती है गाड़ी रियर से, आप देख सकते हैं। इसमें सिंगल ग्रैब हैंडल दिया गया है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है इसका ग्रैब हैंडल, काफ़ी मजबूत भी है। बात करें टेल लाइट की तो भाई टेल लाइट इसकी कुछ इस तरीके की है। एलईडी टेल लाइट दी गई है दी गई है इस गाड़ी में। TVS की ब्रांडिंग मिल जाती है नीचे। टेल लाइट इस गाड़ी की काफ़ी बेहतरीन दिखती है लुक वाइज। इंडिकेटर आप चेक कर सकते हैं, इसमें एलईडी इंडिकेटर दिया गया है। नंबर प्लेट प्लेस करने के लिए जगह मिल जाती है। और भाई इसमें लाइट भी दी गई है नंबर प्लेट के लिए, एलईडी लाइट मिल जाती है इसमें। टायर कुछ इस तरीके का इस गाड़ी का, काफ़ी वाइड टायर दिया गया इस गाड़ी में। भाई इस गाड़ी में भी अपाची आरटीआर की तरह सिंगल सीट का ऑप्शन ही मिलता है, लेकिन भाई सीट की क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी गई है। दो लोग इसमें आराम से बैठ सकते हैं। कुछ इस तरीके का इस गाड़ी का लेफ़्ट साइड से लुक। ग्राफिक्स इस गाड़ी की काफ़ी अच्छी है। और भाई इसमें स्लीपर क्लच का भी मतलब फीचर मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इंजन आप चेक कर सकते हैं, TVS लिखा हुआ मिल जाता है इस गाड़ी के इंजन पे। और यहाँ पे फाइव गियर मेंशन भी किया गया है, एक गियर नीचे और चार गियर ऊपर डलता है इस गाड़ी में। लेकिन भाई इसमें सिक्स गियर का ऑप्शन देना चाहिए था कंपनी वालों को, लेकिन अभी के लिए तो नहीं मिला है। इस गाड़ी में side stand engine cut off sensor भी दिया गया है, जो कि हर गाड़ियों में अब मिल जाता है। डुअल स्टैंड भी दिया गया है इस गाड़ी में, आप देख सकते हैं। स्टैंड नीचे करने पर इसमें लाइट भी ब्लिंक होती है। नीचे एबीएस की लाइट आप देख सकते हैं।
तो कुछ ऐसा दिखता है इस गाड़ी का इंजन। और भाई इसमें मतलब ये जो चैन कवर है इस गाड़ी का काफ़ी अच्छी क्वालिटी का दिया गया, आप देख सकते हैं। मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से कवर किया गया है इस गाड़ी के चैन को। फुटरेस्ट दिया गया है और भाई साड़ी गार्ड भी मिल जाती है, जो कि सेफ्टी वाइज ये काफ़ी अच्छा फीचर लगा। और टायर पे इसके टायर हगर भी मिल जाता है, आप देख सकते हैं। बात करें इस गाड़ी के व्हील बेस की, व्हील बेस इस गाड़ी का काफ़ी अच्छा है, तेरह सौ सत्तावन एम एम का इस गाड़ी में व्हील बेस मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ इक्यासी एम एम की, जो कि काफ़ी ज़्यादा है ख़राब सड़कों पे चला चलाने के लिए। देख सकते हैं इस गाड़ी का साइड से लुक। बात करें इस गाड़ी की लेंथ की, तो इसमें टोटल 2040 एम एम की लेंथ मिल जाती है। बात करें विड्थ की, तो 805 एम एम की विड्थ दी गई है इस गाड़ी में। हाइट है 1170 एम एम की, जो कि काफ़ी अच्छी है। बात करें व्हील बेस की, व्हील बेस तो मैंने आपको बता ही दिया। सीट हाइट है इस गाड़ी की सात सौ पंचानवे एम एम की। ग्राउंड क्लियरेंस भी बता दिया हूँ आपको, एक सौ इक्यासी एम एम की मिल जाती है। इस गाड़ी का कर्व वेट, भाई इसमें 160 किलोग्राम का इस गाड़ी का कर्व वेट है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। फ्यूल टैंक है चौदह लीटर का, पैंतीस से चालीस तक का Mileage आपको निकाल के दे देगी। और भाई इसका सबसे ख़ास फीचर जो मुझे लगा इस गाड़ी की top speed, ये गाड़ी तकरीबन 135 से लेकर 140 किलोमीटर पर आवर की आपको top speed दे देगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा top speed है इस गाड़ी की। तो कैसी लगी आपको TVS की ronin 225, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।